Hey guys, welcome to our channel no mistake only Agri Tech. तो आज हम लोग Rice Cultivation के बारे में जानेंगे, उसके introduction के बारे में जानेंगे, उसके आपको मॉर्फोलॉजिकल के बारे में बा, बात करेंगे, उसके हम लोग डिजीज़, pest एंड उसके मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे, उसके हार्वेस्टिंग के बारे में बात करेंगे, उसके यील्ड के बारे में बात करेंगे। ए टू जेड आपको Rice Cultivation के बारे में मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर ये वीडियो आप लोग पूरा देख लेते हैं तो Rice Cultivation से आपका मोस्टली जो भी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन या जो भी क्वेश्चन अराइज किया जाता है वो आपका तैयार हो जाएगा। तो बिना समय वेस्ट किए चलिए मैं आपको ले चलता हूं अपने फ़ोन स्क्रीन पे और Rice Cultivation को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जाने से पहले अगर जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो लाइक करें, SUBSCRIBE करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के बीच लाता रहता हूं। तो without time wasting let's get started.
तो हम लोग आ गए अपने फ़ोन स्क्रीन पे। तो सबसे पहले हम लोग अपने राइस के introduction के बारे में जानते हैं। जैसे कि राइस का बोटेनिकल नेम जो होता है वो होता है ओराइजा सटाइवा। उसका फैमिली जो होता है वो हमारा होता है ग्रेमिनी, और ये डिप्लॉयड होता है, two N is equal to twenty four इसका क्रोमोसोम नंबर होता है। और इसका ओरिजिन जो है वो हमारा साउथ ईस्टर्न एशिया है, जिसे हम लोग सिंपली इंडो बर्मा भी कहते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इंडो म्यांमार, ठीक है, लेकिन आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। इंडो बर्मा भी कहीं पे अगर ऑप्शन में लिखा रहेगा तो आप उसे टिक करेंगे कि राइस का ओरिजिन जो है इंडो बर्मा है, या अगर कहीं पे लिखा रहेगा साउथ ईस्टर्न एशिया तो आप उसे भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद हमारा है ये क्रॉप जो होता है वो सेल्फ पॉलिनेटेड और सी थ्री क्रॉप होता है। इसका जो टेस्ट वेट होता है जो कि हमारा पर थाउजेंड ग्राम ग्रेन्स पे निकाला जाता है तो वो हमारा होता है 25 ग्राम। उसके बाद इन्फ्लोरेसेंस ऑफ राइस को हम लोग पैनिकल कहते हैं। उसके बाद इसका जो हलिंग परसेंटेज जो राइस का होता है वो 66% होता है, और ये एक किलो राइस ग्रेन जो है वो आपको प्रोड्यूस होने में 5000 लीटर पानी आपको कंज्यूम कर लेता है। सोचिए कितना ज़्यादा ये कंज्यूम करता है पानी। उसके बाद इसका हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी जो है वो जापान का है 58 कुंटल। उसके बाद and average productivity in India जो है वो हमारा है 18.5 कुंटल प्रति हेक्टेयर। उसके बाद राइस जो है वो third highest world wide production में है, जो कि शुगर केन और मेज के बाद आता है। उसके बाद वर्ल्ड वाइड में इसका 158.8 मिली हेक्टेयर, जो कि हमारा डेटा 2015 और 2016 के अकॉर्डिंग है, और इसका जो प्रोडक्शन होता है वो 744.4 एम टी 2014 के डेटा के अकॉर्डिंग है।
और ये आपको सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। उसके बाद जो इसका इंडिया में है वो आपको एरिया 46 मिली हेक्टेयर है और इसका प्रोडक्शन जो है वो 157.2 मिलियन टन्स है 2014 के डेटा के अकॉर्डिंग। और इसका जो टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन होता है वो 43% होता है एंड इसका जो 46% जो होता है वो टोटल सीरियल प्रोडक्शन का कंट्री का कंट्रीब्यूट करता है, वो कि आपको 25% of gross cropped area of the country. Oryza includes 24 species. Oryza जो है वो हमारा 24 स्पीसीज़ को इंक्लूड करता है, जिसमें 22 जो है वो वाइल्ड स्पीसीज़ है और दो को कल्टीवेट मात्र किया जाता है, जो कि हमारा है ओराइजा सटाइवा, जो कि एशिया, अमेरिका और यूरोप। जो हम लोग अपने इंडिया में जो ग्रो करते हैं वो हमारा कौन सा होता है, ओराइजा सटाइवा स्पीसीज होता है। और ओराइजा ग्लेबिरमा जो होता है वो हमारा वेस्ट अफ्रीका, ये, ये हमारा अफ्रीका में ग्रो कराया जाता है। उसके बाद ओराइजा सटाइवा जो है वो तीन सब स्पीसीज ग्रुप में डिवाइड किया गया है, इंडिका, जापानिका और जैवेनिका। उसके बाद जो हमारा top five producing state India का है, जो कि हमारा 2012 और 13 के डेटा के अकॉर्डिंग है, वो हमारा है वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश and Telangana, Punjab and Bihar. West Bengal सबसे टॉप पे है स्टेट जो कि हमारा राइस प्रोड्यूस करता है, जिसका हमारा प्रोडक्शन जो है वो हमारा वन फिफ्टीन आपको fifteen zero two three point six eight जो है आपका टन्स जो है वो प्रोड्यूस करता है। यहाँ पर आप डेटा देख सकते हैं। आप मोस्टली वेस्ट बंगाल का याद रखेंगे एंड आप जिस भी स्टेट में रहते हैं उसका, अगर आप इस स्टेट में पांचों स्टेट में आते हैं तो उसका कंपलसरी आप याद कर लें, क्योंकि अगर आपका कोई कभी इंटरव्यू होता है तो वो आपके स्टेट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछे, पूछते ही हैं। उसके बाद है हमारा न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ राइस पर 100 ग्राम। जो हमारा न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो हमारा पर 100 ग्राम पे क्या-क्या मिलता है, जैसे कि हमारा अमाउंट इन ब्राउन राइस और अमाउंट इन वाइट राइस। जो हमारा कैलोरीज होता है 100 ग्राम पे वो हमारा 111 जो होता है वो हमारा कैलोरीज ब्राउन राइस में मिल जाता है और वाइट राइस में वही हम लोग one thirty rice, one thirty calorie मिल जाता है। तो हम लोग जो अपने लोग खाते हैं वो हमारा क्या रहता है, वाइट राइस रहता है। उसके बाद टोटल फैट उसमें 1 ग्राम होता है, इसमें 0 ग्राम होता है। तो वो आप ये सारा डेटा देख लेंगे। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं, जिससे आपको फर्दर बाद में भी आप इस डेटा को एनालाइज कर सकते हैं।
उसके बाद जो है वो हमारा हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी जो है वो हमारा पंजाब करता है, 6000 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। राइस का सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कौन सा स्टेट करता है? पंजाब करता है 2013 के अकॉर्डिंग। उसके बाद इंडिया जो है वो एक्सपोर्ट करता है, यहाँ डेटा आप देख सकते हैं। और बासमती राइस जो कि हमारा इतना करोड़ रुपया हमारा होता है। उत्तर प्रदेश का भी एक्सपोर्टिंग डेटा। और उसके बाद अब हमारा है क्लाइमेट एंड सॉइल रिक्वायरमेंट्स। जो हमारा राइस जो है वो हमारा एवरेज टेम्परेचर जो इसका होता है वो 21 टू 37 डिग्री सेल्सियस इसके लिए सफिशिएंट होता है। इफिशिएंट डेटा जो होता है वो 21 टू 37 डिग्री सेल्सियस, हम लोग कह सकते हैं कि इसे ये फेवरेबल इसका टेम्परेचर जो होता है वो हमारा 21 टू 37 डिग्री सेल्सियस होता है। फिर इसके ब्लूमिंग के लिए जो होता है वो रिक्वायर्ड टेम्परेचर 26.5 टू 29.5 डिग्री सेल्सियस होता है। फिर ripening the temperature should be, जब हमारा जो हमारा मिल्किंग स्टेज आ जाता है, जो हमारा राइस जब जो राइप होता है, पकता है, उस टाइम में हमारा टेम्परेचर जो होना चाहिए वो 20 टू 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और इसके लिए जो सॉइल हमारा ज़रूरी होता है वो clay loam soil most suited suited with pH range between 5.6 5.5 to 6.5 होना चाहिए। जो हमारा इसका पीएच होता है वो हमारा 5.5 से 6.5 होना चाहिए। और इसके लिए जो सॉइल रिक्वायरमेंट होती है वो हमारा क्ले लो क्ले लोमी सॉइल होता है। उसके बाद हमारा जो क्रॉपिंग सीजन होता है राइस का वो खरीफ में होता है, रबी में होता है और समर और स्प्रिंग में होता है। तो खरीफ में जो हम लोग सोइंग करते हैं वो हमारा अस राइस होता है, जो कि हमारा वेस्ट बंगाल बिहार में किया जाता है। वो हमारा मई जून में सोइंग टाइम होता है। और इसका हार्वेस्टिंग टाइम जो होता है वो हमारा सितंबर और अक्टूबर में किया जाता है। तो उसके बाद हमारा रबी सीजन में जो किया जाता है वो अमन और अग्नि होता है, जो कि जून जुलाई में इसका सोइंग टाइम किया जाता है और नवंबर दिसंबर में आप लोग को इसका हार्वेस्टिंग टाइम किया जाता है। जैसे कि अभी मई चल रहा है तो अभी खरीफ सीजन राइस का, अस राइस का, जो कि बिहार और वेस्ट बंगाल में अभी इसका सोइंग टाइम चल रहा होगा। उसके बाद इसका हार्वेस्टिंग जो है वो सितंबर अक्टूबर में हो जाएगा, ठीक है। फिर हमारा समर और स्प्रिंग, समर और स्प्रिंग में जो होता है वो डलुआ राइस किया जाता है और बोरो, जो कि हमारा सबसे आप कह सकते हैं कि लेट सोइंग रहता है, जैसे कि नवंबर दिसंबर, वो इंड में, ईयर के इंड में सबसे ज़्यादा, ईयर के इंड में इसकी सोइंग की जाती है और इसकी जो हार्वेस्टिंग होती है वो मार्च अप्रैल में कर दी जाती है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर वैरायटी देखेंगे, जैसे कि वैरायटी जो डिपेंड करता है वो डिफरेंट एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशन पे, क्रॉपिंग सिस्टम फॉलोड पे और ग्रेन क्वालिटी के ऊपर और सेवरल अदर फैक्टर के ऊपर हमारा वैरायटी डिपेंड करता है। जैसे सेवरल अदर फैक्टर में हमारा क्या आ गया, जैसे इरिगेशन हो गया, मैनेजमेंट हो गया, ये सारा चीज़ देख सकते हैं, तो उस पर वैरायटी डिपेंड भी करता है, ठीक है। फिर हमारा जो स्टेट है, जैसे कि आंध्र प्रदेश स्टेट है, उसमें हमारा रेनफेड अपलैंड में हमारा जो वैरायटी है वो रवि राजेंद्र ईटीसी होता है। उसके बाद इरिगेटेड अर्ली में हमारा अभय सत्या जो होता है वो ग्रो कराया जाता है। इरिगेटेड मिड अर्ली में नारसिंह काकतिया किया जाता है। इरिगेटेड मीडियम में A P H R two और D R R H I. उसी तरह बिहार में आप देखेंगे तो बिरसा धन two two hundred one and Deepa grow कराया जाता है, वो हमारा रेनफेड अपलैंड में कराया जाता है ग्रो। इरिगेटेड अर्ली में प्रहलाद कराया जाता है, इरिगेटेड मिड अर्ली में किरण गौतम कराया जाता है और इरिगेटेड मीडियम में सीता बिरसा धान 202 कराया जाता है। तो ये सब डेटा है जो कि इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पस के लिए भी, तो आप लोग इसे माइंड में रखेंगे। उसके बाद हमारा मेथड जो है वो किस किस तरह से राइस का कल्टीवेशन किया जाता है, तो सबसे पहले है एरोबिक राइस किया जाता है, उसके बाद अल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग किया जाता है, ground cover rice production system से किया जाता है, डीप वाटर राइस किया जाता है, cultivation through deep irrigation, S R I, raised bed saturate soil method, upland cultivation, lowland rice. तो सबसे पहले हमारा है aerobic rice cultivation. Aerobic rice cultivation में जो उसका वैरायटी होता है वो हमारा पी एम के थ्री और सी ओ फोर सेवन होता है। ये वेल ड्रेन्ड होता है और नन पडल्ड होता है, ये पडलिंग के थ्रू नहीं किया जाता है। और इसमें जो है, इसमें 50% जो है वाटर का सेविंग हो जाता है, इरिगेशन वाटर का। और इसका जो टारगेटेड एरिया होता है, या जहाँ पे ये एरोबिक Rice Cultivation किया जाता है वो हमारा अपलैंड हो गया। उसके बाद undulating rainfed lowland area में किया जाता है और water short irrigated lowland, जहाँ पे पानी की थोड़ी कमी होती है वहाँ पे हम लोग एरोबिक Rice Cultivation करते हैं। फिर हमारा अल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग होता है, ए डब्ल्यू डी जिसे हम लोग कह सकते हैं, और उसे इंटरमिने इंटरमिटेंट इरिगेशन भी कहते हैं और कंट्रोल्ड इरिगेशन भी कहते हैं। इसमें वाटर का पूरा कंट्रोल्ड वे में यूज किया जाता है और इसमें जो है 15 टू 30% वाटर को सेव किया जाता है। फिर हमारा है ground covered rice production system. इसमें क्या होता है, मेनली इन माउंटेनियस रीजन, ये जो हमारा जो कल्टीवेशन प्रैक्टिस किया जाता है राइस का, ये हमारा माउंटेनियस रीजन में, पहाड़ी क्षेत्रों में इसको यूज किया जाता है। और soil is constantly kept very moist but not not flooded. इसमें जो होता है वो हमारा फ्लडेड नहीं होता है, लेकिन हमारा जो सॉइल जो होता है वो टोटली मॉइस्टेड रहता है।
उसके बाद इसमें हम लोग यूज करते हैं प्लास्टिक सीट और प्री कंपोज स्ट्रॉ। वो इसलिए यूज करते हैं, एज ए मल्चिंग यूज करते हैं, जिससे वाटर जो आपका है वो बना रहे फील्ड में। और इसका फिर इवेपोट्रांसपीरेशन चेक कर, चेक कर लेते हैं और इसमें ऑर्गेनिक मैटर जो है, ऑर्गेनिक मटेरियल जो है वो ऐड करते हैं सॉइल में। तो इस तरीके से हमारा ground covered rice production system हमारा कल्टीवेट किया जाता है। उसके बाद हमारा है डीप वाटर Rice Cultivation, जो कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये पडलिंग भी हो सकता है। तो grow where water more than 50 centimetre deep for at least a month, एक मंथ तक मतलब 50 सेंटीमीटर जो है वो डीप होना चाहिए। टू टाइप ऑफ राइस यहाँ पे ग्रो कराया जाता है, floating rice and traditional talls. तो ट्रेडिशनल टॉल्स वैरायटी जो किया जाता है वो उसका जो डेप्थ रहता है बिटवीन 15 सेंटीमीटर टू 100 सेंटीमीटर होता है, और फ्लोटिंग राइस का जो होता है वो 100 सेंटीमीटर से डीपर होता है, ज़्यादा होता है। तो इसका एग्जाम्पल आप लोग कह सकते हैं, ले सकते हैं डीप वाटर Rice Cultivation का स्वर्णा वन। उसके बाद ड्रिप इरिगेशन सिस्टम से जो कराया जाता है, ये ये बहुत ही नया सिस्टम है जो कि अभी Rice Cultivation के में एक्सपेरिमेंट किया ही जा रहा है। और ये एक्सपेरिमेंट जो है वो different public and private sector कर रही है, जैसे कि I A R I, Indian Agriculture Research Institute, फिर टी एन ए यू कर रही है, जैन इरिगेशन सिस्टम कर रही है, और ये world's second largest micro irrigation company है। फिर हमारा है system of rice intensification, S R I से हम लोग जो करते हैं, इसे डेवलप्ड मेडास, मेडा, मेडागास्कर से किया जा, किया गया था, जिसमें जो कि इसके फादर है हेनरी डी लोलैनी। और ये फॉर्मल एक्सपेरिमेंट जो इसका स्टार्ट हुआ है वो इंडिया में 2002 से 2003 में किया गया है। फिर हमारा एडवांटेज एस आर आई का क्या क्या होता है वो टेक्निक से अगर हम करते हैं तो इसमें 30 टू 40 परसेंट जो है इरिगेशन वाटर का सेविंग होता है, और 80% सीड जो है वो हमारा सेव हो जाता है इसमें। उसके बाद इसमें हम लोग केमिकल इनपुट को सेव करते हैं, more healthy and tasty rice due to organic farming, farming practices. उसके बाद better and higher yield with lower input, और crop duration reduced by seven to ten days due to absence of transplanting shocks. जो हमारा क्रॉप ड्यूरेशन जो होता है वो seven to eight seven to ten days reduced हो जाता है। उसके बाद हमारा अपलैंड Rice Cultivation वो किस तरीके से होता है, जिसे हम लोग डायरेक्ट सीडेड राइस भी कहते हैं। उसके बाद ये mainly early maturing variety hundred to one fifteen days जो होता है वो हमारा अपलैंड Rice Cultivation में होता है। और सीड जो है वो दो टू वे से हम लोग सोइंग करते हैं, बिहाइंड the plug, ploughing से पहले हम लोग सीड का सोइंग कर लेते हैं या ड्रिलिंग, और दूसरा हमारा होता है ब्रॉडकास्टिंग। ब्रॉडकास्टिंग मेथड से हम लोग भी इसमें सोइंग करते हैं। इसका फील्ड प्रिपरेशन जो करते हैं वो रबी क्रॉप का अप्रैल मई में harvest, after harvesting the rabi crop, जब हम लोग रबी क्रॉप का हार्वेस्टिंग कर लेते हैं अप्रैल मई में, the the sea the field should be plough with soil turning plough. जो हम लोग सॉइल का प्लविंग करते हैं तो उसमें हम लोग बंड प्रिपेयर करते हैं और फिर हम लोग around the field just of the first shower of monsoon, जो हमारा फर्स्ट मानसून से पहले हम लोग उसमें सोइंग कर लेते हैं। फिर हमारा मेथड ऑफ रेजिंग सीडलिंग, हम लोग नर्सरी में हम लोग कैसे सीडलिंग को जो है वो रेज करते हैं, ग्रो करते हैं। तो उसका मेनली नर्सरी में तीन वे से राइस को ग्रो कराया जाता है। पहला है वेट बेड नर्सरी, दूसरा है ड्राई बेड नर्सरी और तीसरा है डेपॉग मेथड। तो वेट बेड नर्सरी में क्या होता है, ये वर्ल्ड वाइड है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर वर्ल्ड वाइड है। और इसमें जो है हम लोग bed raised bed within the swamp, हम लोग इसमें स्वैम्प से रेज्ड बेड बनाते हैं। इसमें 225 ग्राम यूरिया और 500 gram ammonia sulphate and 500 SSP पर 10 स्क्वायर मीटर और इस हम लोग इसमें अप्लाई करते हैं। और इसमें हम लोग बेड को सैचुरेटेड कर देते हैं पाँच दिन के लिए वाटर से। और seedling should be ready for transplanting at the age of 20 to 25। जो हमारा इसमें जो सीड ग्रो होता है वो हमारा 20 टू 25 डेज के बाद हम लोग इसे ट्रांसप्लांट कर सकते हैं फील्ड में। उसके बाद हमारा है ड्राई बेड नर्सरी, जिस जो कि हमारा जहाँ पे वाटर जो है वो सफिशिएंट जहाँ पे नहीं होता है वहाँ पे हम लोग ड्राई बेड नर्सरी का यूज करते हैं। और सीड रेट जो होता है वो सेम होता है और फर्टिलाइज़र जो कि हमारा वेट बेड नर्सरी में यूज होता है ये भी इसमें सेम ही यूज किया जाता है। और bed should be water thoroughly thoroughly immediately after planting and twice every day thereafter. जो हमारा बेड बनता है उसमें जो हम लोग सीड लगाते हैं इसमें हर दो दिन पे पानी दिया जाता है। और जो हम लोग सोइंग करते हैं उसके तुरंत बाद हम लोग इसमें प्लांटिंग के बाद हम लोग तुरंत बाद इसमें पानी दे देते हैं। फिर हमारा है the डेपोग नर्सरी। डेपोग नर्सरी में क्या होता है, ये हमारा जो डेपोग नर्सरी है वो इंडिया में फिलीपींस में introduce in India from Philippines, Philippines से इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। और इसका जो आपको मेन मेरिट है वो less area is needed to raise seedling. जो हमारा इसका जो मेन मेरिट है वो लेस एरिया में हम लोग सीडलिंग को रेज कर देते हैं। अबाउट 25 टू 30 स्क्वायर मीटर में हम लोग इसे रेज कर देते हैं। और save almost half of the time in seedling raising, और हम लोग टाइम भी इसमें अप्रॉक्सीमेट 50% ही यूज करते हैं। जैसे कि कहने का मतलब है कि अगर अदर रेजिंग में हम लोग 1 आवर यूज कर लेते हैं तो इसमें ओनली 30 मिनट में ही हमारा काम हो जाएगा। उसके बाद है इसमें नेक्स्ट पॉइंट है 1 square metre of seed bed should be required for every 3 KG of seed. 1 square metre जो है वो 3 केजी के लिए यूज किया जाता है। Seedling would be ready for transplanting within the 11 to 14 days. 11 से 14 दिनों के अंदर में जो सीडलिंग है वो हमारा ट्रांसप्लांट के लिए रेडी हो जाता है। फिर हमारा इसका लैंड प्रिपरेशन कैसे कहते हैं, लैंड प्रिपरेशन कैसे करते हैं, तो ब्रशिंग एंड क्लियरिंग करते हैं। फिर हमारा repairing water control structure and ploughing and puddling करते हैं। फर्स्ट प्लॉविंग जो होता है वो 2 से 3 वीक के बाद ट्रांसप्लांटिंग के बाद शुरू हो जाता है। ट्रांसप्लांट कहने का मतलब है कि हमारा जो फर्स्ट प्लॉविंग जो होता है वो 2 से 3 वीक पहले ट्रांसप्लांटिंग करने से पहले हम लोग इसका फर्स्ट प्लॉविंग कर देते हैं। और सेकेंड प्लॉविंग जो है, जो हमारा 7 से 10 दिनों के बाद फर्स्ट प्लॉविंग जब करते हैं उसके 7 से 10 दिनों के बाद हम इसका सेकेंड प्लॉविंग भी कर देते हैं। और हमारा फिर है पडलिंग जो है वो हमारा सेकेंड प्लॉविंग के बाद 10 दिन के बाद हम लोग जब लोग जब हम लोग ट्रांसप्लांटिंग करने वाले रहते हैं उससे बस एक दिन पहले हम लोग इसका पडलिंग कर देते हैं। और if the basal application of fertilizer is intended, broadcast the fertilizer just before puddling. Fertilizer भी अगर हमें डालना पड़ता है तो हम लोग एक दिन पहले पडलिंग से हम लोग फर्टिलाइज़र भी अप्लाई कर देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा लैंड प्रिपरेशन किया जाता है Rice Cultivation में। फिर हमारा है ट्रांसप्लांटिंग। ट्रांसप्लांटिंग कितने तरीक़ों से करते हैं, हैंड ट्रांसप्लांटिंग होता है, उसके बाद ब्रोडलिंग होता है। तो हैंड ट्रांसप्लांटिंग में क्या होता है कि मोस्ट वाइडली प्रैक्टिस्ड मेथड, ये सबसे ज़्यादा मेथड जो है वो प्रैक्टिस किया जाता है। और इसमें एक या दो, वन बाई टू है, तो इसमें आप लोग एक डीप ट्रांसप्लांटिंग इज भी थोड़ा सा अंदर इसको करके काट लेते हैं। फिर space the hills eight into eight during the wet season. Wet season में हमारा जो हमारा प्लांट टू प्लांट रहता है वो एट टू एट रहता है, रॉ टू रॉ। उसके बाद सिक्स टू सिक्स जो हमारा ड्राई सीजन में होता है, और ये मॉडिफाइड किया जा सकता है। ब्रोडलिंग में हमारा होता है जहाँ पे हमारा इस मेथड को वहाँ पे यूज कहा किया जाता है जहाँ पर एक्सट्रीमली बॉगी होता है, वहाँ पे इस राइस को ऐसे ग्रोन किया जाता है। Making in it difficult to walk in them, जहाँ पे वहाँ पे हम लोग चलना मुश्किल हो जाता है क्योंकि रॉ टू रॉ डिस्टेंस वगैरह नहीं होता है। और seedling are thrown randomly into to into the puddle soil, जो हमारा पडलिंग सॉइल रहता है उसमें हम लोग डायरेक्ट एक तरीके से समझ लीजिए कि ये हमारा ब्रॉडकास्टिंग मेथड हो गया, डायरेक्ट ऐसे हाथ से लिए फेंक दिए।
The technique require a smaller plot than found ordinary. जब जो हमारा ये जो टेक्निक होता है ब्रोडलिंग, ये आपको छोटे से एरिया में आप इसको यूज कर सकते हैं कि आप उसके किनारे से आप सारा चीज़ हैंडल कर सकते हैं, अदरवाइज इसके बीच में आपको चलना मुश्किल हो जाता है। फिर हमारा है broadcasting sprouted seed in puddle field. जो हमारा ब्रॉडकास्टिंग जो होता है वो हंड्रेड, यहाँ पर आप देख सकते हैं first point, area where there is a shortage of labour और otherwise labour is very extensive for transplanting. जो ये जो होता है ना, ये मेथड हम लोग वहाँ पे यूज करते हैं जहाँ पर लेबर का शॉर्टेज होता है। Hundred K G seed are required for one hectare. Hundred kilogram seed जो होता है वो एक हेक्टेयर के लिए रिक्वायरमेंट इसकी होती है। Seed should be soaked in water and pre germinated before broadcast. जो हम लोग इसके सीड को पहले हम लोग इसको वाटर में सोक कर लेते हैं और इसको पहले ही थोड़ा सा जर्मिनेट करवा देते हैं, उसके बाद हम लोग इसका ब्रॉडकास्टिंग मेथड से सोइंग कर देते हैं। The sprouted seed with radical length one to two millimetre are uniformly broadcast by hand.
One से टू मिलीमीटर जो है इसका स्प्राउटेड हो जाना चाहिए मिनिमम। इसका जो वाटर मैनेजमेंट होता है वो हमारा रिक्वायरमेंट इसका जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। Initial period, period about ten days, जब जो ये हमारा इनिशियल पीरियड रहता है दस दिनों का, तब उसमें राइस का वाटर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होता है। और इसका जो क्रिटिकल स्टेज जो होता है, ये, ये क्वेश्चन जो है क्रिटिकल स्टेज ऑफ राइस, ये आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह में भी पूछे जाते हैं। तो इसका जो आप होता है tillering to flowering, tillering to flowering जो होता है वो हमारा इसका क्रिटिकल स्टेज होता है, तो इसे आप लोग याद कर लेंगे। फिर हमारा है water allowed to stand in the field at depth of 2.5 centimetre. जो हमारा वाटर जो है वो हमारा स्टैंड करता है फील्ड में टू से five centimetre. Water drained out from field seven to fifteen days before harvest encourage quick and uniform maturity of grain. Water saving method हम लोग क्या करते हैं, system of rice intensification S R I technique use कर लेते हैं, alternate wetting and drying system use कर लेते हैं, एरोबिक राइस यूज कर लेते हैं, डायरेक्ट सीडेड राइस यूज करते हैं। ये सब हमारा टेक्निक है जिससे हमारा वाटर सेव हो सकता है। जैसे कि S R I, A W D जिसके बारे में मैंने अभी तुरंत आपसे बात की है, वो सब टेक्निक जो हमारा है वो यूज करेंगे तो वो हमारा वाटर सेविंग मेथड हो जाएगा। फिर हमारा है वीड कंट्रोल। अब, अब अगर हमारा कोई क्रॉप है उसमें डिफरेंट वीड लगते ही है, डिफरेंट pest लगते ही है, डिफरेंट डिजीज़ लगते ही है, तो अब लोग हम लोग वीड के बारे में बात कर लेते हैं। वीड जो होता है वो हमारा ट्वेंटी टू फोर्टी परसेंट तक राइस का हमारा यील्ड जो है वो रिड्यूस कर देता है। इसमें जो मोस्ट कॉमन वीड जो होता है वो हमारा
आप देख सकते हैं Echinochloa croconium, Echinochloa crus-galli and Cyperus iria, Eclipta iria, Cyperus difformis, Setaria glauca, Scirpus species, Zoysia argentea etc. ये सब हमारे जो वीड है ये सब हमारे राइस में लगते हैं, मोस्ट जो लगते हैं, मोस्ट कॉमन वीड है ये हमारा। और इसको हम लोग जो है जब हम लोग ट्रांसप्लांटिंग कर देते हैं उसके 20 दिनों के बाद हम लोग इसको रिमूव कर देना चाहिए। और जब हमारा सेकेंड जो है, सेकेंड बार में हम जब इसका वीड मैनेजमेंट करेंगे तो वो हमारा 50 से 60 दिनों के बाद इसका वीडिंग जो है वो हमारा कर देना चाहिए। इसमें हम लोग जो यूज करते हैं केमिकल मेथड, वो हमारा जैसे कि हर्बिसाइड जो हमारा यूज किया जाता है वीड कंट्रोल के लिए, तो उसमें butachlorol fifty one point five K G per hectare within five six days of transplanting. जब हमारा जो ट्रांसप्लांट किया जाता है तो 5 से 6 दिनों के बाद इसमें हम लोग ब्यूटाक्लोरोल 50 जो है वो हमारा 1.5 किलोग्राम पर हेक्टेयर, 1.5 किलोग्राम हम लोग इसमें मिला देते हैं। उसके बाद थाई थायोबिनकार्प भी हम लोग 30 ये 1.5 किलोग्राम यूज कर लेते हैं। सेम है five to six day before transplanting, after transplanting sorry. उसके बाद पेंडामिथालिन यूज कर लेते हैं thirty one kilogram per hectare, spray uniformly within one two day of direct seedling of paddy. फिर हमारा है disease of rice. राइस में कौन कौन सा डिजीज रखता है, तो सबसे पहले हमारा है ब्लास्ट, जिसको हम लोग कहते हैं ब्लास्ट ऑफ राइस। इसका जो हमारा पैथोजन होता है वो पायरिकुलेरिया ओर्जाई होता है, जो कि एक तरह का फंगस होता है। इसमें क्या होता है, ये हमारा इन्फेक्शन जो होता है वो stage of growth, growthing stage में ये हमारा आता है। और इसमें जो है आपको स्पाइंडल शेप्ड आपके लीफ पे इसका जो है grey centre and brown halo जो हमारा स्ट्रक्चर लीफ पे तैयार हो जाता है। उसके, उसको अगर हम लोग कंट्रोल करेंगे तो उसके लिए हम लोग को स्प्रे 0.1% हिनोसान 50 EC और स्प्रे बावास्टीन, बावास्टीन का भी हम लोग अगर स्प्रे कर लेंगे तो वो हमारा ब्लास्ट ऑफ राइस खत्म हो जाएगा। और 10 K G seed with 5 gram emission and 1 gram streptocycline in 10 litre of water for 24 hour before sowing. जब हम लोग सोइंग करते हैं तो उससे पहले हम लोग जो है इस चीज़ का यूज करेंगे तो हमारा ब्लास्ट ऑफ राइस कंट्रोल हो जाएगा। फिर हमारा दूसरा है brown spot, brown spot of rice. इसका जो हमारा पैथोजन होता है वो हेलमेंथ हेलमेंथोस्पोरियम ओर्जाई होता है, जो कि हमारा kernels of infected spikelet become shrivelled and discoloured, हमारा प्लांट का लीफ डिस्कलर्ड हो जाता है। उसके बाद brown spot starts as small circular to oval dark brown lesions with light yellow halo around their outer edge. तो आप लोग इसमें देख सकते हैं कि हमारे लीफ पे जो है वो स्मॉल स्मॉल जो ब्राउन स्पॉट होता है वो हमारा मतलब एक सर्कल टाइप का और ओवल टाइप का, वो हमारा पहले सर्कल बनता है फिर वो हमारा ओवल शेप में चेंज हो जाता है, तो वो स्पॉट आ जाता है, तो उसे ही हम लोग ब्राउन स्पॉट कहते हैं। इसका कंट्रोल मेजर है three to four spray with zero point two percent zineb और मैना mancozeb seventy five W P wettable powder. तो हम लोग इसका तीन से चार बार स्प्रे करेंगे तो हमारा ब्राउन स्पॉट हमारा कंट्रोल हो जाएगा। फिर हमारा है फॉल्स स्मट। फॉल्स स्मट का पैथोजन जो होता है वो हमारा है उस उस्टेंग्वानिडिया वायरेंस फंगस, ठीक है। इसका जो हमारा transformation transformation of the individual grains into greenish greenish spore ball of velvety appearance. Balls are slightly flattened, smooth and yellow and covered by a membrane. इसका जो बॉल्स जो होता है वो येलोइश आ जाता है प्लांट पे, आप मेन फील्ड में जाके इसे देख भी सकते हैं। तो इसको हम लोग जो डिजीज रहता है उसको हम लोग फॉल्स स्मट कहते हैं और ये कंट्रोल किया जाता है आपको 0.2% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ब्लिटॉक्स जिसे हम लोग कहते हैं at the time of 50% panicle emerge. जब हमारा पैनिकल इमर्ज जो होता है उस टाइम में हम लोग इसका यूज करते हैं तो हमारा फॉल्स स्मट हमारा कंट्रोल हो जाता है। फिर हमारा सीथ ब्लाइट, सीथ ब्लाइट का हमारा पैथोजन जो होता है वो हमारा होता है राइजोक्टोनिया सोलेनी, जो कि हमारा एक तरह का फंगस है। मोस्टली आपको राइस में जो लगता है वो फंगस, फंगल डिजीज ही होता है। इसमें क्या होता है, greenish greyish green lesions on the leaf sheath between the surface of irrigation water and the leaf blade. यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हैं कि नीचे में आपका ग्रीनिश ग्रेइश ग्रीन जो हमारा कलर हो जाता है। उसके बाद the lesion में also extend to the leaf blade, जो वो हमारा बढ़कर लीफ ब्लेड तक भी जा सकता है। आपको पिक्चर में शो भी हो रहा है कि किस तरीके का वो आपको इन्फेक्शन वो होता है। इसका कंट्रोल जो होता है वो हमारा 1.1 किलोग्राम कार्बेंडाजिन या बाविस्टिन per hectare in 1000 litre of water में अगर हम लोग मिलाकर इसका स्प्रे करते हैं तो वो हमारा सीथ ब्लाइट जो है वो कंट्रोल हो जाता है। फिर हमारा है स्टेम इंसेक्ट पेस्ट। हमारा कौन-कौन सा इंसेक्ट पेस्ट जो होता है वो हमारा राइस में लगता है। तो हमारा सबसे पहला है स्टेम बोरर, जो कि हमारा स्टेम को डैमेज करता है। ये हमारा लार्वा के थ्रू डैमेज करता है और they bore and feed inside the stem. ये हमारा इंसेक्ट के अंदर घुस जाता है और फिर इसे खा जाता है। The drying of the drying of growing part for the base causing the plant dies. जो हमारा है ग्रोइंग जो है वो उसका डाइंग हो जाता है और बेस कॉजिंग द प्लांट है। इसका जो कंट्रोल होता है वो हमारा Furadan at the rate 30 kilogram per hectare से हमारा किया जा सकता है। या थाइमेट अगर हम लोग 10% ग्रैनुअल्स को अगर 10 के जी हेक्टेयर में 3 to 4 centimetre standing water in the field में हम लोग यूज कर मिक्स कर देंगे तो हमारा स्टेम बोरर कंट्रोल हो जाएगा। फिर हमारा है गॉल मिज। गॉल मिज जो है वो सकिंग टाइप इंसेक्ट होता है और ये regular tillers are transformed into tubular galls resembling the leaf of onion. ये हमारा रेगुलर टीलर्स को ट्रांसफॉर्म कर देता है ट्यूबुलर गॉल्स में। उसके बाद इसका हमारा कंट्रोल जो होता है ये हमारा स्टेम बोरर के सेम जो है वो हम इसका भी कंट्रोल कर सकते हैं हमारा थाइमेट से। ओके, फिर हमारा गुंधी बग, ये हमारा बोथ इसका जो निम्फ और एडल्ट जो होता है वो हमारा डैमेज करता है और ये प्लांट के सैप को सक कर लेता है और ये particularly the milky juicy of the development grain in the early morning hours और एट डस्क। जो हमारा जो हमारा मिल्किंग स्टेज होता है ये जूसी मटेरियल को सक कर लेता है और ग्रेन्स जो है वो हमारा ख़त्म हो जाता है और या थोड़ा सा भरा होता है। इसका हमारा कंट्रोल जो होता है वो हम कभी-कभी आप देखो देखे होंगे कि राइस के फील्ड में जो उसका जो ग्रेन होता है वो रहता ही नहीं है या उसमें बहुत छोटा मतलब कम रहता है, तो वो हमारा गुंधी बग ही जो होता है वो उसी के कारण होता है। फिर हमारा कंट्रोल जो होता है उसमें अगर हम लोग 2% मिथाइल पैराथियन अगर यूज कर लेते हैं तो हमारा गुंधी बग कंट्रोल हो जाता है। फिर हमारा है राइस हिस्पा। राइस फस्पा जो होता है, राइस हिस्पा जो होता है वो हमारा अडल्ट स्टेज जो होता है वो हमारा डैमेज करता है। इसमें क्या होता है कि इंसेक्ट जो है scrape on upper surface, upper surface पे वो स्क्रैप करता है लीफ ब्लेड के ऊपर और लीविंग ओनली लोअर एपिडर्मिस, और वो सिर्फ लोअर एपिडर्मिस को छोड़ता है। इसको कंट्रोल हम लोग फॉस्फेमिडॉन से हम लोग 85 S L 0.5 millimetre in 1 litre of water of monocrotophos 36 E C at the rate 1 millilitre in 1 litre of water और dust 2% methyl parathion at the rate 20 kilogram per hectare. हम लोग इसमें डस्ट जो होता है पाउडर फॉर्म में वो हमारा मिथाइल पैराथियन जो है 2% अगर हम लोग 20 किलोग्राम पर हेक्टेयर में यूज करेंगे तो हमारा राइस हिस्पा कंट्रोल हो जाएगा। फिर हमारा इसका हार्वेस्टिंग एंड थ्रेसिंग।
इसका हार्वेस्टिंग जो होता है ये हमारा 85 टू 90% जब हमारा पैनिकल राइप हो जाता है, उसका मतलब हुआ 90% of the spikelets are golden and hard, तब हम इसे हार्वेस्ट कर लेते हैं। Drain the plot 7 to 10 days before anticipated harvesting. At the time of harvesting moisture content, जब हमारा हार्वेस्टिंग होता है उस टाइम में मॉइस्चर 20 टू 26% होना चाहिए। 12 टू 14% बिफोर माइलिंग और स्टोरेज, 25, 12 टू 14% जो है वो हमारा स्टोरेज से पहले होना चाहिए। यील्ड जो होता है वो इसका हमारा होता है a well managed crop of mid duration 135 to 150 paddy, yield about 60 to 70 quintal paddy per hectare होता है। और अगर हमारा शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी रहेगा तो उसका 45 टू 55 क्विंटल पर हेक्टेयर होगा। और अगर हमारा हाइब्रिड राइस रहेगा तो हमारा 60 टू 70 क्विंटल पर हेक्टेयर होगा। इसके हमारा कंक्लूजन और फ्यूचर एस्पेक्ट्स क्या निकलता है कि जो हमारा half of the world population है वो हमारा राइस स्पेसिफिक फूड पे डिपेंड है। उसके बाद आने वाले 2025 तक जो हमारा है वो 50 to 20 milli hectare irrigated rice field जो है वो वाटर की कमी से, स्कारसिटी से हमारा सफ़र करेगा। उसके बाद हमारा अगर यील्ड के पैडी को थोड़े अच्छे से देखें तो हमारा मिड टू लेट ड्यूरेशन जो होता है उसका 60 टू 70 क्विंटल पैडी पर हेक्टेयर होता है। शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी का मैंने अभी बताया 45 टू 55 क्विंटल प्रति हेक्टेयर एंड हाइब्रिड राइस का 60 टू 70 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। और आप अब यहाँ पर कुछ इमेज देख रहे हैं जो कि हमारा structure of seed rice seed का है। तो स्ट्रक्चर जो वो हमारा किस तरीके से रहता है तो देखिए पहले होता है ये हल होता है, उसके बाद फिर हमारा एक लेयर होता है जिसे हम लोग ब्रान लेयर कहते हैं, और फिर अंदर होता है इंडोस्पर्म, और उसके फिर नीचे साइड से होता है एम्ब्रियो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि राइस का पैनिकल का मैंने इस पूरे वीडियो में जिक्र किया है, तो पैनिकल किस तरीके का होता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैनिकल कुछ इस तरीके का दिखता है। उसके बाद जो हमारा नर्सरी में हम लोग जो जिक्र किए हैं ड्राई बेड नर्सरी का, वेट बेड नर्सरी का, डेपो डेपोग नर्सरी का, तो ये हमारा ड्राई बेड नर्सरी का इमेज है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. Don't forget to subscribe our channel. If you like the video give it a thumbs up and तब तक के लिए अब हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।